नमस्कार, मेरा नाम है Devendra Sharma, performance tutor में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हमने कल देखा, हमने देखा कि किस प्रकार से जो है वो बेस्टिले जो कि फोर्ट था उसको बाद में प्रिजन बना दिया गया, उसको किस प्रकार से जो है डिमोलिश किया। ठीक है, मैं आपको एक आखिरी क्वेश्चन के साथ भी छोड़कर गया था, how and why did this happen. ठीक है, इसी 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 क्वेश्चन को हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं, किस प्रकार से, ठीक है, किस प्रकार से जो है क्या कारण थे कि जिसके कारण ये क्रांति हुई। ठीक है, उन कारणों को हम देखेंगे इस लेक्चर में। ठीक है, तो इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं French society during the late eighteenth century. आगे जाने से पहले कहना चाहूँगा कि यदि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं। In 1774, 1774 Louis sixteen, Louis sixteen, ठीक है, हम इन लुइस सिक्सटीन के बारे में ही इस पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, Louis sixteen of the Bourbon family, ठीक है, एक बर्बन फैमिली थी, उस, उसके ये लुइस सिक्सटीन थे। ठीक है, of king ascended the throne of France. ठीक है, ये क्या करते हैं, जो थ्रोन है, ठीक है, फ्रांस में, वहाँ पे ये क्या असेंड करते हैं, ठीक है, ओके, राजगद्दी संभालते हैं। He was twenty years old and married to the Austrian princess Marie Antoinette. ठीक है, उन मेरी एंटोनेट जो ऑस्ट्रियन प्रिंसेस होती है उनके साथ इनकी शादी होती है। Upon his accession the new king found an empty treasury. ठीक है, जब इनका एसेशन होता है, जब मतलब कि जब ये नए किंग बनते हैं उसके बाद ये क्या देखते हैं कि इनकी जो ट्रेजरी है, ठीक है, इनकी जो ट्रेजरी है मतलब इनको जो है पूरी तरीके से खाली मिलती है। Long years of war had drained the financial resources of France. मतलब क्या हुआ था, फ्रांस ने क्या बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, ठीक है, बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, किस, कि, कब लड़ी हैं ज़्यादा लड़ाई उन्होंने, लुइस फोर्टीन के टाइम पर, लुइस फोर्टीन के टाइम पर जो है ज़्यादा लड़ाई लड़ी है फ्रांस ने। ठीक है, added to this war the cost of maintaining an extravagant courts at the immense palace of Versailles. ठीक है, मतलब क्या, क्या हुआ, जो पैलेस ऑफ वर्साइल्स था, ठीक है, जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं पैलेस ऑफ वर्साइल्स, ठीक है, इस पैलेस को, ठीक है, इस पैलेस को भी इस बर्बन फैमिली के द्वारा ही, मतलब बर्बन फैमिली यहीं से रूल करती थी। ठीक है, जैसे कि ये पेरिस है तो पेरिस से थोड़ा सा आउट में था ये, ठीक है, सिटी से आउट में था। ठीक है, तो ये बर्बन फैमिली बहुत अच्छा पैलेस जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें। ठीक है, इस पैलेस को बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा खर्चा हुआ है। Under Louis sixteen France help the thirteen American colonies to gain their independence from the common enemy Britain. मतलब क्या हुआ, फ्रांस ने क्या किया, जो सेवन ईयर वॉर्स जो इंग्लैंड के साथ हुई थी, ठीक है, उस, उस वॉर का बदला लेने के लिए क्या हुआ, जो अमेरिका की थर्टीन कॉलोनीज थी उनके, उनको इंडिपेंडेंस में क्या करी, मदद की। ठीक है, The war added more than a billion livres to a debt more than two billion livres. मतलब क्या हुआ कि जो इनका कर्जा था, ठीक है, जब भी कोई कंट्री वॉर लड़ती है तो क्या होता है कि वो कहीं ना कहीं उसका जो है फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है वहाँ पे। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे इनकी ट्रेजरी जो है पूरी तरीके से जो है ख़त्म होने हो चुकी थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि इन्होंने इतनी सारी वॉर्स लड़ी हैं, ठीक है। हालाँकि उसको उस वॉर में, ठीक है, जब उन्होंने मदद की थी अमेरिका की थर्टीन कॉलोनीज़ को वहाँ से इंडिपेंडेंट कराने में, हालाँकि उनको कुछ नहीं मिला, सिर्फ वो तो एक बदला लेना चाहते थे, ठीक है। मतलब कि एक लिप एक एक बिलियन लीवर्स से कहाँ पर कहाँ तक पहुँच गया था ये जो डेप्ट, कहाँ तक, टू बिलियन लीवर्स तक। लैंडर्स जिसने, लैंडर्स मतलब जो जिसने क्रेडिट जिसने दिया है, ठीक है, loan, who had the state credit now began to charge ten percent interest on on loans, मतलब कि दस परसेंट वो ब्याज लगाने लगे, ठीक है। So the French government was oblige to spend an increasing percentage of its budget on interest payment alone. मतलब क्या हुआ कि जो फ्रेंच गवर्नमेंट जो थी उसने अपने क्या करा, अपने जो बजट में क्या कर दिया, इंक्रीज़ कर दिया। क्या इंक्रीज़ कर दिया कि जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो ज़्यादा बढ़ा दिया, मतलब कि जो देने का लोन है लैंडर्स को वो बढ़ा दिया गया, ठीक है। To meet its regular expenses such as the cost of maintaining an army, the court, ठीक है, रनिंग गवर्नमेंट ऑफिसेज और the university, the state was forced to increase tax. अब क्या हुआ, अब जब इतना ज़्यादा जो है लोन था तो उन्होंने क्या, इतना ज़्यादा जो है लोन था उसके कारण क्या करा कि वो ज़्यादा ज़्यादा उन, उनका जितना भी जो टैक्सेस आता था, ठीक है, अभी तक जितना भी टैक्सेस आ रहा था तो वो कहाँ तक, कहाँ पर जाता था, सीधे लोन में चला जाता था। अब कंट्री को मेंटेनेंस के लिए पैसा तो चाहिए, तो उन्होंने क्या करा, अपने बजट में जो है टैक्स, टैक्स बढ़ा दिया, इंक्रीज़ कर दिया टैक्स को, ठीक है। Yet even this measure would not have sufficed. French society in the eighteenth century, जो फ्रेंच की सोसाइटी थी eighteen century was divided into three states, ठीक है। हम फ्रेंच की सोसाइटी को देखेंगे, यहाँ से आपको दिख रहा है first state, second state, third state, ठीक है। जो फ्रेंच की जो सोसाइटी थी, ठीक है, वो एटीन सेंचुरी में किस टाइप से डिवाइड थी, इन थ्री थ्री स्टेट्स में डिवाइड थी। And only members of the third state state paid tax. और जो थर्ड स्टेट के मेंबर थे, मतलब ये थर्ड स्टेट के मेंबर जिसमें कौन आ रहे हैं, बिजनेसमैन आ रहे हैं, मर्चेंट्स आ रहे हैं, लॉयर्स, ऑफिशियल्स, ठीक है, peasants and artisans, small peasants, landless labour, servants, ठीक है, ये सब क्या करते थे, ये इन्हीं को सिर्फ टैक्स पे करना रहता था। अभी हमने क्या देखा, एक इकोनॉमिक रीज़न देखा। क्या देखा हमने, एक इकोनॉमिक रीज़न देखा कि किस प्रकार से जो है फ्रांस में जो French Revolution हुआ उसके कारण देख रहे हैं हम। तो एक कारण क्या है, इकोनॉमिक, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि इकोनॉमी किस तरीके से जो है फ्रेंच की जो है ख़राब थी, ठीक है। तो एक कारण ये भी है French Revolution का, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, ऐसे ही मैं आपको और भी रीजंस दिखाते जाऊंगा, समझाते जाऊंगा कि किस प्रकार से ये रीज़न, ठीक है। अब देखिए सेकंड रीज़न क्या होगा, सोशल। सोशल, सोशल कॉज क्या होंगे? सोशल रीज़न मतलब आप देखिए फ्रेंच की सोसाइटी किस प्रकार से डिवाइड है, ठीक है, यही एक कारण है। The society of states was part of the feudal system, ठीक है, मतलब क्या है, जो सो, सो, सोसाइटी थी वो किसका पार्ट थी, फ्यूडल सिस्टम, ठीक है। फ्यूडल सिस्टम क्या होता है, फ्यूडल सिस्टम होता है मतलब फ्यूडल का मीनिंग क्या होता है, फ्यूड, फ्यूड का मीनिंग क्या होता है, F E U D, feud का मीनिंग क्या होता है, ए पीस ऑफ लैंड, ठीक है, piece of land. Feudal system मतलब डिवाइड करना लैंड एंड पावर को, system for dividing land and power, ठीक है, मतलब एक प्रकार से ये क्या है, एक काइंड ऑफ सोसाइटी को क्रिएट करना, ठीक है। इसके ऊपर मैं एक सेपरेट लेक्चर बनाऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये अपने आप में, अ, बहुत बड़ा ले-, अ, टॉपिक है, ठीक है। तो आपको फ्यूडल सिस्टम वहाँ पे अच्छे से समझ में आएगा। अभी सिर्फ आपको समझना है कि जो French Society वो थी वो किसका पार्ट थी, फ्यूडल सिस्टम का पार्ट थी। और मैंने बताया भी फ्यूडल सिस्टम क्या है, पावर्स को डिवाइड, अ, मतलब डिवाइड करना लैंड एंड पावर को, system for dividing land and power, ठीक है। तो ऐसे ही क्या था, जो सोसाइटी थी फ्रेंच की वो भी क्या थी, फ्यूडल सिस्टम का पार्ट थी। The, the term old regime is usually used to describe the society and institution of France before 1789, ठीक है, मतलब 1789 से पहले, ठीक है, जो टर्म यूज़ किया जाता था, ठीक है, वो क्या यूज़ किया जाता था French Society के लिए, ओल्ड रेजिम्स, ठीक है। अब देखते हैं figure 2, show how the system of states in France society was organise, ठीक है। आप देखिए, जैसे कि मैंने बताया, आप देखिए कि यहाँ पर जो है किस प्र-, किस प्रकार से जो है इस सोसाइटी को क्या डिवाइड किया गया है। 3 स्टेट्स में जो है सोसाइटी डिवाइड है। फर्स्ट स्टेट देखिए यहाँ पर क्या है, क्लर्जी, जिसके अंदर फादर वगैरह चर्च के वो सब आते थे, नोबिलिटी, ठीक है, और यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ये थर्ड स्टेट जो कि हमने देखा, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर शो कर रहा है कि यहाँ पर ये शो कर रहा है कि peasants made up of about 90% of the population, मतलब कि जो टोटल पॉपुलेशन थी 100% में से जो 90% थी फ्रांस की, वो पॉपुलेशन क्या, वो, वो कौन थे, वो पीजेंट्स थे, ठीक है। However only a small number of them on the land they cultivated, मतलब जो 90% पॉपुलेशन है पीजेंट्स की, उन पीजेंट्स वो उनमें से कुछ जो पीजेंट्स थे उनके पास ही जो है कल्टीवेशन के लिए लैंड थी, ठीक है। About 60% of the land was owned by nobles, the church and other rich members of the third estate, मतलब कि जो 60% फ्रांस की जो लैंड थी वो किसके पास थी, आपको नोबल्स के पास में दिखेगी, ठीक है, चर्च के पास दिखेगी, ठीक, फर्स्ट स्टेट के पास दिखेगी, सेकंड स्टेट के पास दिखेगी, और कुछ जो थर्ड स्टेट्स के जो कुछ अमीर लोग थे, ठीक है, उनके पास आपको देखने को मिलेगी 60%। The member of the first two estates that is the clergy and the nobility, ठीक है। आप जब देखोगे जो मेंबर हैं फर्स्ट टू स्टेट्स के, Clergy first estate, second estate nobility, enjoyed certain privileges by birth. मतलब इनको क्या होता था, जन्म से ही कुछ क्या है प्रिविलेजेस, मतलब विशेष अधिकार मिलते थे, ठीक है, कुछ नो विशेष अधिकार मिलते थे। The most important of this was exemption from paying tax to the state. मतलब सबसे बड़ा, अ, एग्जाम्पशन हम देखें तो क्या था वो, अ, पेइंग टैक्स, मतलब इनको क्या है टैक्स पे नहीं करना पड़ता था, ठीक है। हमने ऊपर देखा था कि थर्ड स्टेट को ही टैक्स पे करना पड़ता था, जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट है वो टैक्स को पे नहीं करता था, ठीक है। जितना भी टैक्स मैंने बताया था ऊपर, टैक्स जितना भी, अ, ले रही है गवर्नमेंट वो सीधा क-, थी-, कौन सी स्टेट से आ रहा है, थर्ड स्टेट से आ रहा है, ठीक है। The noble further enjoyed feudal privilege. अब जो नोबल्स हैं उनको क्या फ्यूडल प्रिविलेजेस मिलती थी, ठीक है। उनके अंदर, उन फ्यूडल प्रिविलेजेस के अंदर क्या आता है, फ्यूडल, अ, प्रिविलेजेस मतलब विशेष अधिकार, ठीक है। अ, this include feudal dues which they extracted from peasants, जो कि वो कहाँ से आती थी, peasant. Peasants were obliged to render service, services to the lord. मतलब पीजेंट्स क्या करते थे, जो भी लॉर्ड है, मतलब लॉर्ड मतलब यहाँ पर कौन है, फ्यूडल, ठीक है, फ्यूडल लॉर्ड कहा जाता था, ठीक है। जैसे मतलब वो व्यक्ति जिसके पास क्या पावर है, ठीक है, पावर है, समझिए एक व्यक्ति है जिसके पास क्या पावर है, है ना, पावर है, उसके पास लैंड है, ठीक है, तो वो क्या है, कहीं ना कहीं, अ, पावर है, तो वो पीजेंट से क्या टैक्स भी लेता है वो, ठीक है। और पी-, और पीजेंट्स क्या है, उनके ऑब्लाइज है, मतलब वो सर्विस देते हैं पीजेंट्स उस लॉर्ड को, to work in his house and fields, मतलब वो क्या करता है, वो हाउस में या फिर फील्ड्स में उनके लिए वर्क भी करता है, टू सर्विस आर्मी और the participation in building roads, इन सब का ये सब क्या सर्विस देता है वो किसको, उनके लॉर्ड को, ठीक है। The church too extracted his shares of tax called tithe, ठीक है, यहाँ पर क्या है टाइथ, मतलब ये भी क्या है, टाइथ का मतलब क्या है, a tax levied by the church, जो कि चर्च के द्वारा एक टैक्स लगाया जाता था, जिसमें क्या होता था, one, one tenth of the agriculture production, मतलब जितना भी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन होता था उसका वन अपॉइंट टेन जो है वो सीधा चर्च के पास आएगा, ठीक है। तो ये एक टैक्स, टैक्स था जो कि क्या टाइथ जो भी पीजेंट के ऊपर लगाया जाता था, ठीक है। ये देखिए आप चर्च के द्वारा लगाया जा रहा है। And finally all members of the third estate had to pay taxes to the state, मतलब क्या है, जितने भी थर्ड स्टेट के मेंबर हैं उनको क्या ये टैक्स पे करना रहता था। This includes a direct tax, एक डायरेक्ट टैक्स भी लगाया जाता था जिसको हम क्या बोलते हैं, टाइले, ठीक है। टाइले tax to be paid directly to the state, मतलब जो कि स्टेट को डायरेक्ट दिया जाता था, ठीक है, किसके द्वारा, किस स्टेट के द्वारा, थर्ड स्टेट के द्वारा। And number of indirect taxes which were levied on articles of every day, ठीक है, मतलब अब कुछ एव-, कुछ, कुछ कंजप्शन होता है जो कि हम रोज़ लेते हैं, कुछ जैसे साल्ट हुआ, टोबैको हुआ, इन सब पे भी कुछ इनडायरेक्ट टैक्स था वो भी लगाया जाता। मतलब ये सब कौन पे कर रहा है, थर्ड स्टेट पे कर रहा है। आप देखिए थर्ड स्टेट मतलब पूरा टैक्स है वो कहीं ना कहीं थर्ड स्टेट से लिया जा रहा है, ठीक है। The burden of finance, financing activities, ठीक है, of the state through taxes was borne, borne by the third estate alone, मतलब कि सिर्फ तीसरी ही स्टेट के द्वारा जो है पूरा टैक्स दिया जाता था, ठीक है, ये यहाँ पर ये बताया जा रहा है।
ओके, इसी के साथ मैं अपने लेक्चर को यहीं पे समाप्त करता हूँ, ठीक है। यदि आपको लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद।